नमस्कार, मैं डॉक्टर के सी सैनी, सहायक आचार्य हिंदी, राजकीय कन्या महाविद्यालय, सीकर। आज का हमारा जो टॉपिक है, वो है हिंदी की बोलियाँ, उनका वर्गीकरण तथा क्षेत्र। आप सभी को पता है कि खड़ी बोली हिंदी का विकास आधुनिक काल में द्विवेदी युग में शुरू होता है। उससे पहले भारत में साहित्य की भाषा एवं आम बोलचाल की भाषा ब्रज भाषा और अवधी थी। आदिकाल से लेकर आधुनिक काल तक हिंदी का विकास निरंतर होता रहा है और आज हमारे सामने जो खड़ी बोली जिस स्वरूप में है, वह स्वरूप अनेक चरणों से होकर गुजरा है। तो आधुनिक काल में सरस्वती पत्रिका की स्थापना जब 1900 ईस्वी में होती है, उसी से महावीर प्रसाद द्विवेदी के आह्वान से, उनके अथक प्रयासों से हिंदी को खड़ी बोली हिंदी की ओर प्रवृत्त किया जाता है। सरस्वती में महावीर प्रसाद द्विवेदी आह्वान करते हैं मैथिली शरण गुप्त जैसे राष्ट्र कवियों से कि आप ब्रज भाषा में न लिखकर खड़ी बोली हिंदी में लिखेंगे तो भारत में खड़ी बोली हिंदी का प्रचार प्रसार अधिक होगा एवं आम जन के बीच में हिंदी भाषा का महत्व और प्रभाव शुरू हो पाएगा। इसलिए अब आपके सामने जो हिंदी भाषा है, उसकी बोलियों के ऊपर विचार विमर्श किया जाएगा। हिंदी की जो उपभाषाएँ हैं, उसमें जैसा आप देख रहे हैं, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी और बिहारी हैं। इसमें पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आने वाली जो बोलियाँ हैं, वो खड़ी बोली है, जिसको हम कोरवी कहते हैं, ब्रज भाषा है, जो भक्ति काल और रीति काल के साहित्य की सबसे समृद्ध भाषा रही है। बुंदेली है, कन्नौजी है और हरियाणवी है, जिसको बांगरू भाषा सभी कहते हैं। दूसरे नंबर पे आती है पूर्वी हिंदी। पूर्वी हिंदी में तीन बोलियाँ हैं, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी।
इसके पश्चात है राजस्थानी। राजस्थानी में चार बोलियाँ हैं, मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी। इसके पश्चात पहाड़ी है, जिसमें गढ़वाली, कुमायूनी और नेपाली भाषा, ये तीनों भाषाएँ इसके अंतर्गत आती हैं। पाँचवें नंबर पे है बिहारी, जिसके अंतर्गत तीन बोलियाँ हैं, भोजपुरी, मगही और मैथिली। इस प्रकार से आपने देखा कि हिंदी की पाँच उपभाषाएँ हैं और इन उपभाषाओं में विभिन्न प्रकार की बोलियाँ हैं जो हिंदी भाषी प्रदेशों में बोली जाती है। अब जो खड़ी बोली है, उसका जो मूल क्षेत्र है वह है देहरादून, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बिजनौर, रामपुर, मुरादाबाद। इसके पश्चात ब्रज भाषा जो है, इसका जो मूल क्षेत्र है आगरा, मथुरा, अलीगढ़, मैनपुरी, एटा, हाथरस, बदायूं, बरेली और धौलपुर। इस प्रकार हम देखते हैं कि ये जो भाषाएँ हैं, ये अब विशेष रूप से जिस क्षेत्र में बोली जाती हैं वहीं पर इनका विकास देखने को मिलता है। इसके पश्चात साहित्य की सबसे समृद्ध भाषा आती है अवधी। अवधी के जो क्षेत्र हैं वो हैं कानपुर, लखनऊ, बाराबंकी, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, फतेहपुर, फैजाबाद, गोंडा, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर। इसके पश्चात बघेली का जो क्षेत्र है वो है रीवा, शहडोल, सतना, मैहर, नागौद। इसके पश्चात कन्नौजी का जो क्षेत्र है वो है इटावा, फर्रुखाबाद, शाहजहांपुर, हरदोई और पीलीभीत। इसके पश्चात आती है भोजपुरी। भोजपुरी का जो क्षेत्र है वो है वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, आजमगढ़, बस्ती, शाहाबाद, चंपारण, सारण आदि। इस प्रकार आपने देखा कि हिंदी की बोलियाँ और उनका वर्गीकरण और उनके जो क्षेत्र हैं, इनसे जुड़े हुए प्रश्न हमेशा पाठ्य पुस्तकों से आते हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं में भी हिंदी की बोलियों के अनेक प्रकार प्रश्न बनाए जाते हैं। अनेक प्रकार से प्रश्न बनने में जो बोलियाँ हैं वो भी महत्वपूर्ण होती हैं और इनके जो क्षेत्र हैं ये भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इसलिए जो विद्यार्थी हैं, हिंदी भाषा की बोलियों एवं इनके क्षेत्रों को पढ़ कर के हिंदी भाषा का जो ज्ञान है वो प्राप्त कर सकते हैं। हिंदी भाषा पूरे भारत में हिंदी भाषा पूरे भारत में नौ राज्य एवं दसवां केंद्र शासित राज्य जो दिल्ली है, इन दस राज्यों में खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग किया जाता है। वैसे संपूर्ण भारत ही नहीं, संपूर्ण विश्व में हिंदी भाषा को बोलने वाले, समझने वाले करोड़ों लोग हैं और कुछ राष्ट्र तो भारत की तरह ही पूर्ण रूप से हिंदी भाषी राष्ट्र हैं, जैसे मलेशिया, सूरीनाम, त्रिनिदाद, फीजी ऐसे देश हैं, इंडोनेशिया, जिनमें हिंदी भाषा साहित्यिक रूप से, व्याकरणिक रूप से, प्रशासनिक रूप से और आम बोलचाल की भाषा के रूप में प्रयुक्त की जाती है। इसलिए हिंदी भाषा का क्षेत्र बहुत व्यापक है एवं इसका साहित्य बहुत ही समृद्ध है। इसलिए सभी विद्यार्थी हिंदी भाषा के महत्व को अच्छे तरीके से इनके साहित्य को पढ़ कर के, इसकी व्याकरण को पढ़ कर के इसके महत्व को प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।